वेल्कम टू अमेजिंग लर्निंग हब चैनल यदि आप चैनल पर फर्स्ट ताइम आएं तो बेल बटन प्रेज करकर सब्सक्राइब करें लाइक एंड कमेंड करें आज हम डिस्कस कर रहे हैं CBSE रिजल्ट 10 और 12 परिच्छा दे चुके करीब 38 लेट चात्र चात्राइं बेसबरी से रिजल्ट के जारी होने का इंतिजार कर रहे हैं CBSE बोर्ड रिजल्ट 2023 की इंद्रिय माद्मिक सिक्छा बोर्ड द्वारा मई 2030 में कक्छा 10 और 12 के लिए CBSE परिच्छा परणाम 2023 गोसित किये जाने की संभावना है चात्र CBSE परिच्छा परणाम 2023 CBSE बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट CBSE रिजल्ट डॉट निक डॉट इन पर देख सकते हैं चात्रों को 10 और 12 के रिजल्ट ओफिस्यल वेबसाइट पर भी देखे जा सकते हैं जिसका डिस्क्रिप्शन हमने डिस्क्रिप्शन बोर्ड में दिया है CBSE परिच्छा में इस वर्ष 38 लेट से ज़्यादा इस्टूएंट ने परिच्छा दिये जिसके चलते वेबसाइट पर भारी ट्रेफिक देखने को मिल सकता है इसलिए बोर्ड की ओर से रिजल कई वेबसाइट के साथ एप एवं SMS के मादन से भी प्राप्त किये जा सकते हैं CBSE कक्छा 10 एं 12 का परिच्छा पढ़ना बोर्ड की ओफिसल वेबसाइट रिजल्स.cbse.nic.in एवं cbse.gov.in पर जारी होंगे इसके इलावा रिजल्स.digiLocker.gov.in एवं एप पर भी जारी किये जाएंगे जहां से स्टुडेंट अपने नतीजे चेक कर सकेंगे इसके इलावा परिच्छारती SMS के मादन से भी अपना रिजल्स.पराप्त कर सकते हैं cbse.c ने रिजल्ट की तैयारी के लिए एपस को अपडेट भी कर दिया है जिससे की रिजल्ट को जानने में परिच्छारतियों को समस्या का सामना नहीं करना पड़े तैंक यू